घर के अंदर हम अपने कौन कौन से पेड़ों को ईज़िली हम उगा सकते हैं, मीन्स indoor plants. जी हाँ जनाब, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ख़ास indoor plants के विषय में जिनको आप इजीली अपने घर के अंदर उगा सकते हैं। तो जनाब आपका स्वागत है मेरे channel plant pets and nature with God में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मनी प्लांट की। आप सभी इस पौधे से वाकिफ़ हैं और ऑलमोस्ट सभी घरों में ये पाया जाता है, क्योंकि इसका जो केयर है वो बहुत ही आसान होता है। इसको आप तेज़ धूप से, लगातार तेज़ धूप से बचा कर रखें। खिड़की के पास आप इसको रखें, है ना, जहाँ पर हल्की धूप आती हो। और टाइम टाइम पर अगर आप इसको पानी में लगा रहे हैं तो इसके पानी को आप बॉटल से बदलते रहें। आप घर में रखना इस पौधे को बड़ा ही शुभ बताया गया है और धन के भी लाभ होते हैं मनी प्लांट की उपस्थिति से, अगर आप इसे सही दिशा में, सही डायरेक्शन में आप इसको आप घर में लगा रहे हैं। जनरली जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन होती है वो इसके लिए बेस्ट मानी जा सकती है। इसके अलावा आप इसे उत्तर दिशा में भी लगा सकते हैं। दूसरे प्लांट की अगर मैं बात करूं तो स्नेक प्लांट होता है और ये जो स्नेक प्लांट है ये एयर प्योरीफायर की तरह काम करता है। मीन्स जो आपकी घर की जो हवा है उसको ये शुद्ध करता है, है ना। तो इसको भी लगाना काफ़ी अच्छा माना गया है। इसको आप अपनी बालकनी में, किचन में और अपने बेडरूम में भी आप इसको लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छे परिणाम देखने को घर के लिए मिलते हैं। अब अगर हम नेक्स्ट प्लांट की बात करते हैं तो वो स्पाइडर प्लांट है। देखिए, और ये स्पाइडर प्लांट अगर आप एक लगाते हैं तो एक से आप कई, मतलब इसमें पत्तियों के किनारे पर नए स्पाइडर प्लांट निकल आते हैं, जिनसे आप अगेन नए प्लांट को आप प्राप्त कर सकते हैं। ये भी एयर प्योरीफायर का काम करता है और बहुत ही इजी टू ग्रो होता है। देखिए, कोई सा भी पौधा हो उसको आप वाटर लॉक्ड ना रखें, मीन्स ज़रूरत से ज़्यादा आप पानी ना दें। जब ऊपरी सतह सूख जाए मिट्टी की तभी उसमें आप वाटरिंग करें, है ना। और जो पॉट है वो होना चाहिए आपका वेल ड्रेन्ड, आपके गमले में छेद होना चाहिए और उसके ऊपर आप कोई पत्थर वगैरह रख के छोटा सा कंकड़, तब आप मिट्टी रखें, मिट्टी डालें उसमें और पौधे को लगाएं ताकि वेल ड्रेन होता रहे वाटर। नेक्स्ट प्लांट की अगर मैं बात करूं तो ये पीस लिली आता है और बड़ा ही खूबसूरत प्लांट होता है, इजी टू ग्रो होता है। ज़रूरत से ज़्यादा आप इसको धूप में ना रखें और इसकी केयर के लिए कोई भी खास सावधानी की ज़रूरत नहीं होती है। सभी पौधों में आप काउडंग का इस्तेमाल, जो गोबर का खाद है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। हर महीने एक बार ज़रूर आप खाद डालें, है ना। इसके अलावा आप बोन मिल का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्सेल जो होता है अंडे के छिलके हैं, या बनाना पील ऑफ जो होता है, केले के छिलकों या प्याज के छिलकों का पानी भी आप 2-3 दिनों तक भिगो कर रखें और इन सभी पौधों में आप डालें। अगले प्लांट की अगर मैं बात करूं तो वो ये रबड़ का पौधा होता है। देखिए बड़ा ही खूबसूरत होता है, इसको आप घर के किसी भी कोने में आप रख सकते हैं। बड़ा ऑर्नामेंटल प्लांट है ये, है ना। और ईज़िली ये मतलब अंदर ग्रो करता है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा धूप की इसको ज़रूरत होती है। और क्या कहते हैं, जैसा कि सभी पौधों में रिक्वायरमेंट होता है कि लेस वाटरिंग रिक्वायरमेंट पड़ने पर ही पानी दें। इस तरीके से इस वीडियो में मैंने आपको कुछ ख़ास indoor plants के बारे में बताया और जल्दी जल्दी से तो आप लगाना शुरू करें इन पौधों को, और इनको आप कटिंग के माध्यम से भी आप लगा सकते हैं और एक से अनेक आप बना सकते हैं, अपनी बालकनी को आप सजा सकते हैं। In the last of the video मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि plant pets and nature with God को आप लाइक सब्सक्राइब करें।